हम आत्मज्ञान के लाभों की बातें कर रहे हैं, उनकी चर्चाएँ कर रहे हैं, उन्हें उल्लेखित करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके फायदे जो हमारे जीवन को परिवर्तित कर सकते हैं, उनकी ये वार्ताएँ समाज के लिए महत्वपूर्ण हैं, आवश्यक हैं। जब ये पता चलेगा कि आत्मज्ञान की जागृति के ये ये लाभ हैं, तब हमारे अंदर, आपके अंदर, सामान्य जनों के अंदर आत्मिक ज्ञान की प्राप्ति के प्रयास के लिए एक ललक पैदा होगी, मन में इच्छा उत्पन्न होगी कि हम भी ऐसे सत्कर्म करके, प्रयास करके तो देखें। यदि अन्य लोग ज्ञान की प्राप्ति कर सकते हैं, अपने अंतर्मन के ज्ञान के चक्षुओं को प्रकाशित कर सकते हैं, तो हम क्यों नहीं कर सकते? हम भी प्रयास करें, हम भी कोशिश करें और हम भी अपने जीवन को परिवर्तित कर लेने के लिए प्रतिबद्ध हो जाएं, संकल्पबद्ध हो जाएं। आत्मज्ञान की प्राप्ति से दुनिया के ये सभी आज दिखते हुए अपराध समाप्त किए जा सकते हैं, ये अराजकताएं समाप्त की जा सकती हैं, ये दंगे फसाद, ये मार काट, ये हिंसा, ये अशांति, ये चोरी, बेईमानी आदि सब नष्ट की जा सकती हैं। यदि ये संभव है तो ये क्या कम बड़ा लाभ है? ये बहुत बड़े बड़े से लाभों को ज्ञान की प्राप्ति से ही पाया जा सकता है। ज्ञान से ही ये सभी बड़े बदलाव संभव हैं।